Hey everyone, welcome to Eazy Pharma. तो गाइस आज का हमारे यहाँ पे टॉपिक रहेगा Anti-Emetics drug. आप देखिए Anti-Emetics drug हमारी क्या होती है, इनको डिटेल में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसे एक सब्जेक्ट हमारे यहाँ पे चल रहा है pharmacology D Pharma second Year का अकॉर्डिंग टू न्यू सिलेबस। तो देखिए यूनिट हमारी चल रही है यहाँ पे एट, इसके अंदर एक video lacture पहले हम डिस्कस कर चुके हैं एंटी अल्सर ड्रग। तो ये आपने नहीं देखा तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, पहले आप इसको वॉच कर लीजिए। Then आज यहाँ पे हम देखने वाले Anti-Emetics. तो चलिए इसको यहाँ पे हम डिस्कस कर लेते हैं। अब देखिए पहले इसके हम हेडिंग को समझते हैं, इसी समय समझ में आ जाएगा इस कैटेगरी में हमें स्टडी क्या करना है। तो Anti-Emetics drug, तो देखिए एंटी का मीन्स होता है अपोज, साथ ही में यहाँ पे इमेटिक्स जिसका मीन्स होता है यहाँ पे उल्टी, और ड्रग एक तरह से हमारी दवाइयाँ। तो इसकी डेफिनेशन सीधी हम बना सकते हैं, वो दवाइयाँ जिनका यूज़ वोमिटिंग यानी उल्टी को ट्रीट करने में किया जाता है, उसको रोकने में किया जाता है, तो यहाँ पे हम Anti-Emetics drug कहते हैं। तो एक तरह से थोड़ा सा हम जान लेते हैं हमारी वोमिटिंग उल्टी क्या होती है, क्योंकि एक तरह से उसी को रोकने में यूज़ करना है, ट्रीट करने में। तो देखिए उल्टी, देखिए वोमिटिंग हम कहते हैं इंग्लिश में और साथ में उल्टी हम कहते हैं हिंदी में। तो बहुत ही कम ऐसे लोग होते हैं जिनको उल्टी वगैरह नहीं आती है। कुछ को ऐसा होता है, कुछ ऐसी कंडीशन होती है जिसमें ट्रेवलिंग वगैरह लोग सफ़र वगैरह करते हैं, कुछ लंबा सफ़र होता है तो उसमें उल्टी वगैरह आ जाती है। कुछ लोगों को कुछ चीज़ों से एलर्जी वगैरह होती है तो उससे एक तरह से उल्टी वगैरह आ जाती है, यानी काफ़ी सारी कंडीशन होती हैं। तो वो जो एक तरह से वोमिटिंग आ रही है, उल्टी आ रही है, उसको ट्रीट करने में एक तरह से इन ड्रग का हम यूज़ करते हैं। आपको समझ में आ गया होगा एक तरह से क्या हम यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। और ज़्यादा डीपली एक तरह से चलिए इसके अंदर हम देख लेते हैं। Antiemetics drug is use to treat और प्रिवेंट नोजिया और वोमिटिंग। देखिए क्या होता है, पहले जी वगैरह मचलाता है, उसके बाद उल्टी आती है। डायरेक्ट एक तरह से बहुत ही कम केसेस देखने को मिलते हैं जिनमें वोमिटिंग वगैरह आती है। तो एक तरह से वोमिटिंग को यहाँ पे प्रिवेंट करने में, ट्रीट करने में एक तरह से इनका यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, they are use to treat motion sickness. अब देखिए मोशन सिकनेस क्या होता है, तो मोशन सिकनेस होता है, मान लीजिए आप ट्रेवल कर रहे हैं तो क्या हो रहा है आपको मतलब उल्टी आने के सिम्टम्स वहाँ पे आ रहे हैं, बार बार आपको ऐसा लग रहा है कि उल्टी आएगी, हालांकि वहाँ पे आई नहीं है। तो उल्टी आने से पहले और एक तरह से जब सिम्टम आपके स्टार्ट होते हैं तो उस दौरान की जो कंडीशन होती है उसी को यहाँ पर हम कहते हैं मोशन सिकनेस, यानी उल्टी वगैरह के सिम्टम्स आना। तो इसमें एक तरह से इसका यूज़ किया जा रहा है। साथ ही में एक तरह side effect of opioid analgesic, general anaesthetics and chemotherapy against cancer. तो कैंसर वगैरह हो जाता है उसमें साथ में General Anaesthetic और साथ में ओपियोइड एनाल्जेसिक, तो इन दवाइयों के एक तरह से जो साइड इफेक्ट वगैरह होते हैं उसको भी ट्रीट करने में यहाँ पे Anti-Emetics drug का यूज़ किया जाता है। तो I think आपको ये डेफिनेशन समझ में आई होगी। अब देखिए इसकी जो डेफिनेशन है लास्ट में हमने हिंदी प्लस इंग्लिश में लिखी हुई है, तो जो बच्चे हिंदी प्लस इंग्लिश में लिखना चाहते हैं वो लास्ट में इसकी डेफिनेशन देख के लिख सकते हैं। Then चलिए यहाँ पर हम देख लेते हैं इसका क्लासिफिकेशन। तो क्लासिफिकेशन में हम देखेंगे हमारी कौन कौन सी दवाइयाँ होती है जो एक तरह से एज ए एंटी इमेटिक यहाँ पे यूज़ की जाती हैं। तो फर्स्ट हमारे यहाँ पे आ जाएंगी एंटी कोलिनर्गिक्स। आप देखिए हमारी दवाइयाँ सारी वही रिपीट हो रही हैं जो पीछे हमने पढ़ी, जैसे एंटी कोलिनर्गिक हमने आपको पहले ही पढ़ाया हुआ है, तो इसमें हमारा हाई आएगा, साथ में यहाँ पे डाइसाइक्लोमाइन आ जाएगा।
साथ में यहाँ पे एच वन एंटी हिस्टामिनिक्स हमारी कौन कौन से आएंगी, तो इसमें प्रोमेथाजिन आ जाएगा। क्या होता है आपने देखा है ना, बच्चे वगैरह को दवाई वगैरह देते हो, प्रोमेथाजिन क्या होता है सिरप की फॉर्म में उनको थोड़ा सा करके दे देते हैं कंटेनर में, तो प्रोमेथाजिन काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होता है। साथ में सिनारजिन, तो सिनारजिन का यूज़ क्या होता है, चक्कर वगैरह आते हैं उसको ट्रीट करने में भी किया जाता है। साथ में डाइफिनहाइड्रेमाइन, तो ये हमारा इसमें आ जाएगा। इसमें थर्ड हम देख लेते हैं यहाँ पे न्यूरोलेप्टिक्स। तो देखिए न्यूरोलेप्टिक्स हमारी कौन कौन सी यहाँ पे आएंगी, जैसे यहाँ पे हेलोपेरिडोल आ जाएगा, साथ में यहाँ पे क्लोरप्रोमेजाइन आ जाएगा, साथ में यहाँ पे नेक्स्ट आ जाता है प्रोक्लोरपिरेजाइन, तो एक तरह से ये हमारा आ जाएगा। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे प्रोकाइनेटिक ड्रग्स, तो इसमें कौन कौन सी हमारी आती है, इसमें फर्स्ट हमारी आ जाती है यहाँ पे मोसेप्राइड, सेकंड यहाँ पे आ जाएगी डोमपेरिडोन, साथ में यहाँ पे मेटोक्लोप्रेमाइड, तो एक तरह से ये हमारी इसके अंडर में आती है। नेक्स्ट हम यहाँ पे देख लेते हैं हमारी फिफ्थ यानी five H T three antagonist. तो देखिए ये जो हमारी ड्रग काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है, जैसे यहाँ पे ऑन्डेनसेट्रॉन काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होता है और मोस्टली एक तरह से यही एक तरह से वॉमिटिंग वगैरह को ट्रीट करने में आप मेडिकल स्टोर पर जाएंगे तो मोस्टली यही देखने को मिलता है। साथ में ग्रानीसेट्रॉन, तो ये हमारा यहाँ पे हो गया। अब चलिए नेक्स्ट यहाँ पे हम देख लेते हैं फार्माकोलॉजिकल एक्शन। तो फार्माकोलॉजिकल एक्शन में यहाँ पे हम देखेंगे हमारी जो दवाइयाँ हैं किस तरह से बॉडी में जाकर अपना इफेक्ट शो कर रही हैं, जिससे एक तरह से जो वॉमिटिंग वगैरह वहाँ प्रिवेंट हो रही या एक तरह से मतलब वो ट्रीट हो रही है। तो चलिए इसमें फर्स्ट हम देखेंगे एंटीकोलिनर्जिक्स। तो एंटीकोलिनर्जिक में फर्स्ट हमारा यहाँ पर आ जाएगा हायोसिन। तो हायोसिन में चलिए यहाँ पे हम देख लेते हैं किस तरह से ये इफेक्ट करती है। तो देखिए हमारे यहाँ पे हायोसिन होती है, ये सीधा क्या करती है यहाँ पे डिक्रीज कर देती है सिक्रेशन ऑफ फ्लूइड। अब देखिए एक तरह से जब भी वॉमिटिंग वगैरह होती है तो उसमें क्या आता है, फ्लूइड वगैरह आता है, तो एक तरह से जो फ्लूइड का एक तरह से ओवरफ्लो हो रहा है, यानी एक तरह से बॉडी में अगर फ्लूइड ओवर हो रहा है तो उस कंडीशन में मोस्टली वोमिटिंग वगैरह देखने को मिलती है। तो एक तरह से जो फ्लूइड है उसी के एक तरह से सिक्रीशन को यहाँ पे हम कम कर दें, डिक्रीज़ कर दें, तो एक तरह से वो चांस जो है वहाँ पे कम हो सकते हैं। जैसे क्या करती है हमारे हायोसिन क्या करती थी, यहाँ पे सिक्रीशन जो होता है फ्लूइड का उसको यहाँ पे मतलब ये डिक्रीज़ कर देती है या एक तरह से बहुत ही स्लो डाउन कर देती है the stomach and intestine, stomach वगैरह और इंटेस्टाइन में। तो ये हमारा हो गया। नेक्स्ट हम देख लेते हैं most effective drug for motion sickness. और एक तरह से जो सिम्टम्स होते हैं, मान लीजिए एक तरह से आप ट्रेवल वगैरह कर रहे हैं तो उस कंडीशन जो आपको ऐसा हो रहा है मतलब हपकाई वगैरह से आ रही है उल्टी आने की, तो उस कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा ये इफेक्टिव होती है। तो वो कंडीशन वहीं पर ट्रीट हो जाएगी तो उल्टी वहाँ पे नहीं आएगी। नेक्स्ट हम देख लेते हैं it relieves nausea vomiting and dizziness. देखिए नोजिया वगैरह क्या होता है, जी मचलाना, तो जी मचलाना जब एक तरह से स्टार्ट होता है तो वोमिटिंग वगैरह के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो एक तरह से नोजिया में, वोमिटिंग में, साथ में यहाँ पे डिजनेस यानी चक्कर वगैरह आना, तो इस कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा ये इफेक्टिव होती है। यहाँ पे सेकंड हम देख लेते हैं एच वन एंटी हिस्टेमिनिक्स। अब देखिए किस तरह से बॉडी में ये इफेक्ट कर रहे हैं। तो देखिए कुछ हमारे जो एंटी हिस्टेमिनिक्स एजेंट होते हैं उनका एक तरह से as a anti emetic use किया जाता है, सारे तो नहीं होते, जैसे मैं आपको क्लासिफिकेशन में बताया इस तरह के हमारे कुछ होते हैं। तो some anti histaminics agent also as a antiemetic use किए जाते हैं। साथ में एक तरह से ये यूज़ किए जाते हैं मोशन सिकनेस में, वोमिटिंग में, तो इस तरह से ये अपना इफेक्ट शो करते हैं।
नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे five H T three antagonist. तो देखिए फाइव एच टी थ्री जो होता है उसके एंटागोनिस्ट, तो एक तरह से उसको मतलब उसके अपोज ये वर्क करेंगे। जब ये उसके अपोज यहाँ पे वर्क करेंगे तो सीधा हम कह सकते हैं यहाँ पे वोमिटिंग वगैरह ट्रीट वगैरह होती है। ऑन्डेनसेट्रॉन जो होता है एक तरह से हमारा काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव दवाई देखने को मिलती है। तो it is a selective five H T three antagonist, यानी सेलेक्टिवली होता है, मतलब काफ़ी ज़्यादा अच्छा इफेक्ट देता है। और साथ ही हमारा जो ऑन्डेनसेट्रॉन होता है इसके पास एक तरह से पोटेंट एंटी इमेटिक प्रॉपर्टीज़ होती है, यानी एक तरह से बहुत ही अच्छी प्रॉपर्टीज़ होती है उसके अगेंस्ट, इसलिए एक तरह से कॉमन साल्ट और मोस्टली एक तरह से इसी को डॉक्टर वगैरह चलाते हैं। अब देखिए यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है, लेकिन एक जो दवाई होती है एक तरह से एक ही उसमें तो यूज़ नहीं की जाती, और भी उसके इफेक्ट होते हैं। तो एंटी वोमिटिंग तो एक तरह से है, मतलब एंटी इमेटिक, साथ में एक तरह से जो कैंसर की कीमोथेरेपी होती है उसमें भी एक तरह से काफ़ी इफेक्टिव ये देखने को मिलता है। तो इस तरह से हमारे यहाँ पे ओंडेनसेट्रॉन ये वर्क करता है। अब हम देख लेते हैं यहाँ पे इसकी डोज। तो डोज क्या होता है हमारा हाइसिन यहाँ पे zero point two to zero point four M G oral दिया जाता है। प्रोमेथाजिन जो होता है यहाँ पे twenty five M G twice daily होता है। साथ में यहाँ पे डोमपेरिडोन जो होते हैं यहाँ पे ten to forty M G T D S होता है। साथ में सिनारिन जो होता है यहाँ पे seventy five M G O D, और यहाँ पे ओंडेनसेट्रॉन फोर से eight M G B D या टी डी एस या ओ डी, एक तरह से तीनों उसमें इसको चल जाता है, जैसी कंडीशन होती है पेशेंट की उस हिसाब से। एंड अब यहाँ पर हम देख लेते हैं इसकी इंडिकेशंस। तो इंडिकेशन यानी यूज़ कहाँ कहाँ पे इसका यूज़ किया जा रहा है, किसका, Anti-Emetics drug का। तो ट्रीट नोजिया एक तरह से जो जी मचलाना वगैरह हम कहते हैं ना, मतलब जी मचला रहा है उस कंडीशन में वोमिटिंग वगैरह होने के चांसेस रहते हैं, तो उसको ट्रीट करने में यूज़ किया जाता है। साथ में उल्टी में तो किया जा रहा है वोमिटिंग में। साथ में यहाँ पे गर्ड, ये हमने Pharmacotherapeutic में आपको डिटेल में पढ़ाया हुआ है। साथ में कैंसर को ट्रीट करने की प्रॉपर्टीज़ भी इसके अंदर पाई जाती हैं। मोशन सिकनेस एक तरह से जो उल्टी वगैरह के सिम्टम्स होते हैं उसको ट्रीट करने में। साथ में लास्ट हमारा डिस्पेप्सिया। तो ये कुछ हमारी ऐसी कंडीशन होती है जिनमें एक तरह से इसका यूज़ कर सकते हैं। अब हम देख लेते हैं कॉन्ट्रा इंडिकेशन। कॉन्ट्रा इंडिकेशन सीधा मतलब होता है कुछ हमारी ऐसी कंडीशन जिनमें इन दवाओं का हम यूज़ नहीं कर सकते, जैसे हाइपर सेंसिटिविटी सभी में आप लिख सकते हैं, कोमा वगैरह के पेशेंट को एक तरह से इनको हम नहीं दे सकते। साथ में सीवर सी एन एस डिप्रेशन, तो उस कंडीशन में भी इनको हम नहीं दे सकते। आपका टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। इसकी डेफिनेशन हमने हिंदी प्लस इंग्लिश में लिखी हुई है, जो बच्चे इंटरेस्टेड है वो इसको यहाँ पे देखते हैं। अब आपको video lacture कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताएं। और आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स साथ शेयर करें, एंड आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं जल्दी ही आपसे नेक्स्ट video lacture में।